Hello Friends, मैं मिंटू मौर्य स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Khelo Science में। आज के सेशन में discuss करने वाले हैं Standard prefix के बारे में, जो कि इसमें से क्वेश्चन एराइज होता है। आइए देखते हैं, जैसे कि एक जूल में कितने कैलोरी होता है, तो एक जूल में मान लेते हैं zero point two four, zero point two four क्या होता है, कैलोरी होता है। तो अगर मेगा की बात करते हैं, एक मेगा का प्रीफिक्स होता है ten to the power, ten to the power six. तो अगर एक जूल में zero point two four calorie होता है तो इसमें से क्या हो जाएगा, ten to the power six multiply हो जाएगा। इसमें से इस तरह से क्वेश्चन पूछता है। जैसे दे देगा कि एक नैनोमीटर में कितने मीटर होता है, तो नैनो का प्रीफिक्स क्या होता है, ten to ten to the power minus nine, तो उसमें से क्या हो जाएगा, वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आइए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये जो पहला है डेका, पहला है डेका, डेका को डी से डिनोट करते हैं, कैपिटल डी से डिनोट करते हैं, और इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power one. दूसरा इसका देखते हैं, दूसरा जो है हेक्टो, हेक्टो को एच से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power two. तीसरा जो है किलो, किलो को के से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power three. तीसरा नंबर देखते हैं, सॉरी तीसरा देख लीजिए, चौथा नंबर देखते हैं मेगा, मेगा को एम से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power six. पांचवा नंबर है जीगा, जीगा को जी से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power nine. छठा नंबर देखते हैं टेरा, टेरा को टी से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power twelve. Peta, सातवां नंबर है पेटा, पेटा को पी से डिनोट करते हैं, इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power fifteen. उसके बाद से देखते हैं आठवां नंबर एक्सा, एक्सा को ई से डिनोट करते हैं, ई से डिनोट करते हैं, इसका प्रीफिक्स क्या होता है, ten to the power eighteen. आइए उसके बाद से देखते हैं डेसी, डेसी को आपको स्मॉल डी से डिनोट करते हैं, इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus one. Ten number, दसवां नंबर देखते हैं सेंटी, सेंटी को सी से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus two. जो इलेवन नंबर है मिली, मिली को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus three. उसके बाद से देखते हैं ये आपका है माइक्रो, माइक्रो को म्यू से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus six. Next देखते हैं थर्टी नंबर नैनो, नैनो को एन स्मॉल एन से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus nine. उसके बाद देखते हैं चौदहवां नंबर पीको, पीको को पी से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus twelve. Next देखते हैं फिफ्टी नंबर फेमटो, फेमटो को एफ से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus fifteen. Next देखते हैं एटो, एटो को ए से डिनोट करते हैं और इसका प्रीफिक्स होता है ten to the power minus eighteen. So friends आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Science के वीडियो के साथ। अगर Friends अच्छा लगे तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।